Hello everyone, <clears throat> welcome to NEET UG in 10, brought you by Unacademy, जो कि इंडिया का लार्जेस्ट ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म है। यहाँ आपको मिलती हैं daily live classes, live test and quizzes, structured courses and unlimited access 24/7 हमारे जितने भी वीडियो लेक्चर्स हैं, जितने भी स्टडी मटेरियल्स हैं उनकी। लेकिन उसके लिए आपको हमसे जुड़ना होगा। Unacademy Learning App download करिए गूगल प्ले स्टोर पे जाके या फिर iOS app store पे जाके, एंड then हमारे सारे फीचर्स अनलॉक करने के लिए आपको लेना होगा हमारा पेड Subscription, जिसके कई ऑप्शंस अवेलेबल हैं 1, 3, 6, 12, 24। सिंस NEET UG का सिलेबस काफ़ी वास्ट है, थोड़ा टाइम टेकिंग होता है, इसलिए एक साल या दो साल का पैकेज सबसे ज़्यादा रिकमेंडेड एंड मोस्ट पॉपुलर है। एंड आप अगर अपनी NEET UG की प्रिपरेशन स्टार्ट कर रहे हैं, इलेवेंथ में है, ट्वेल्थ में है, तो उसके लिए तो एक साल या दो साल का पैकेज सबसे ज़्यादा एडवांटेजियस एंड हेल्पफुल है। और आप देखेंगे कि एक साल का पैकेज जो थर्टी थाउजेंड का है, उसमें सिर्फ और सिर्फ आप सिक्स थाउजेंड और ऐड करते हो तो आपको मिलता है पूरे दो साल का पैकेज। इतना ही नहीं, <clears throat> अगर आप मेरा कोड, रेफरल कोड नीचे अपनी स्क्रीन पे देखेंगे LUV10, ये यूज करते हैं तो आपको मिलेगा एक्स्ट्रा टेन परसेंट का ऑफ जो भी हमारी बेस प्राइसेस है। मेरा नाम Luv Kishore Srivastava है। मैकगिल यूनिवर्सिटी कनाडा में एज अ रिसर्चर मैं इस समय काम कर रहा हूं और आप पर्सनली मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो मैंने अपना टेलीग्राम लिंक नीचे ऐड कर दिया है। तो आज हम बात करेंगे venation and types of leaves की। ठीक है, Venation क्या था मैंने आपको बताया था, ये लीफ होती है, इससे एक सबसे मोटी वेन जाती है बीच में जिसको बोलते हैं मिडरिब, एंड इसी से अलग-अलग वेन्स निकल सकती हैं। ठीक है, तो ये चीज तो हम बेसिक जान गए। अच्छा, अब देख लेते हैं और चीजें। The arrangement of veins and the veinlets in the lamina, lamina में ही था तभी तो रिजिडिटी प्रोवाइड कर रहा था। ये देखो आप, ये देख रही हैं छोटी-छोटी आपको वेन्स यहाँ पे, ठीक है, is termed as venation. ठीक, when the veinlets form a network, network type की चीज, ये देखिए नेटवर्क टाइप की चीज बना रही ना, अगर ऐसे हो गया, ठीक है, ये एक, अ, थोड़ा और साफ से बनाता हूं मैं, ये अगर हो गया, ये एक मेन वो है, यहां से यहां से यहां से यहां से यहां, और ये आपस में भी जुड़ी हुई हैं, ठीक है, ऐसे कर करके एक पूरा इन्होंने नेटवर्क बना दिया है, ठीक है, तो उसको बोलते हैं रेटिकुलेट। तो रेटिकुलेट Venation आप क्या समझेंगे, तो ज्यादा कॉम्प्लेक्स टाइप का है, पूरा का पूरा एक नेटवर्क बन रहा है। अच्छा, अब दूसरा टाइप का क्या होगा, इसको इमेजिन कर लो, ठीक है, एक वेन इधर गई, ऐसे गई, ऐसे गई, ठीक है, ऐसे देखा आपने कि एक मेन है जो मिडरिब, उसके पैरेलल सब इधर उधर जा रहे हैं, parallel to each other within a lamina, the venation is termed as parallel. ठीक है, तो दो टाइप का हमने Venation देखा, एक जो ज्यादा कॉम्प्लेक्स है, एक नेटवर्क बनाता है पूरा, उसको रेटिकुलेट बोला। इधर ध्यान से देखिए तो इधर आपको दिख रहे हैं कितने ढेर सारे, और इधर देखो ये दिख रहा है, ये ऐसे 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 ऐसे, है ना, पैरेलल जा रहा है, ठीक है। अच्छा, अब बात आती है leaves of dicot plants generally possess reticulate. तो याद रखना, ये एग्जाम का सवाल बन गया कि डाइकॉट का कोई आपको एग्जाम्पल दे देगा, कहेगा इसमें रेटिकुलेट Venation होगा या पैरेलल होगा, तो क्या आंसर होगा डाइकॉट्स में? रेटिकुलेट, यानी कि जो ज्यादा कॉम्प्लेक्स वाला था, ठीक है। While parallel venation is the characteristic of most of the monocotyledons, ठीक है। एक बात दिमाग में दही की तरह जमा लीजिए कि डाइकॉट में होता है रेटिकुलेट Venation. रेटिकुलेट Venation क्या होता है? जो ज्यादा कॉम्प्लेक्स एक पूरा नेटवर्क टाइप बनाता है, वो हो गया। जो सिंपल टाइप का Venation होता है, जो एक दूसरे के पैरेलल जा रही हैं सारी की सारी वेन्स, वो क्या होंगी? मोनोकॉट में मिलेंगी, जिनको बोलेंगे पैरेलल Venation, ठीक है। अच्छा, अब बात आती है, a leaf is said to be simple when its lamina is either entire or when incised the incisions do not touch the midrib. क्या मतलब हुआ इसका? ये है एक आपकी लीफ, ठीक है, एक ये मिडरिब है, कहीं कोई कट नहीं लगा, ठीक है। अब ये मिडरिब है, अगर आपकी लीफ है ऐसे ऐसे इंसिजन्स आ गए ना लीव्स में, ठीक है, आपने देखा, लेकिन ये इंसिजन इतना डीप नहीं है कि मिडरिब को छू रहा हो, है ना, यही मतलब हुआ do not touch the midrib. Incision क्या होता है? कट टाइप का, आप इमेजिन करो, तो यहाँ कट लगा हुआ है ना, ठीक है, लेकिन ये मिडरिब तक नहीं जा रहा, इसलिए इसको सिंपल लीफ बोलेंगे, ठीक है। अब, अब क्या हो गया? When the incision of the lamina reach up to the midrib, क्या होगा ये? अब इमेजिन करो इसी चीज को अब मैं बनाता हूं, ये है, ये ऐसे करके ऐसे हो गया, ऐसे करके ऐसे हो गया, ऐसे करके ऐसे, ठीक है। तो अब आपने देखा ये छोटे-छोटे लीफलेट्स में बन गया ना, है ना, छोटे-छोटे लीफलेट्स में बन गया क्योंकि ये मिडरिब तक जा रहा है। कई तरीके के अरेंजमेंट हो सकते हैं, ये मैंने आपको एक बताया। तो कैसे हो जाएगा, या ऐसे इमेजिन कर लो या इसको ऐसे इमेजिन कर लो, ऐसे भी हो सकता है, है ना, इसमें तो कोई डाउट नहीं हुआ, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, इस टाइप की लीफ को क्या बोलेंगे? कंपाउंड। तो हमने सिंपल देखी, हमने कंपाउंड देखी, तो इसमें कंफ्यूज मत होना कि सिंपल कौन सी होती है, कंपाउंड कौन सी होती है। अगर ये इंसिजन मिडरिब तक जाता है तो that is compound. अच्छा, a bud is present in the axis of petiole, ये हमने पढ़ा है in both simple and compound leaves, but not in the axis of leaflets of the compound leaf, ठीक है। तो ये एक छोटा सा पॉइंट है जो आपको <clears throat> याद रखना है, एग्जाम में आ सकता है, ठीक है ना।
कि सिंपल और कंपाउंड लीफ दोनों के एक्सिल में तो मिलेगा, बट जो छोटी-छोटी लीफलेट्स हैं जो कंपाउंड लीफ की हैं उसमें नहीं मिलता, ठीक है। द कंपाउंड लीव्स, जो हम कंपाउंड लीव्स ये वाली बात कर रहे थे जिसमें पूरा का पूरा वो मिडरिब तक जा रहा था, ऐसे वाली लीव्स है ना, ये मिडरिब हो गया। ये दो तरीके की हो सकती हैं, क्या हो सकती हैं? इन पिन्नेटली कंपाउंड, पहली पिन्नेटली कंपाउंड है, इसमें क्या होगा, एक ये कॉमन जो मिडरिब हुआ करता था ये एक कॉमन एक्सिस है, लेकिन इसके चारों ओर ऐसे ऐसे आप देखिए ऐसे ऐसे लीव्स आ गई है ना, ये देखो ऐसे, ये हो गई पिन्नेटली कंपाउंड, ठीक है। कॉमन एक्सिस जिसको अब हम बोलेंगे रैकिस, ठीक है, which represents the midrib of the leaf in a neem tree. Example क्या हो गया इसका, नीम, और ये मिडरिब जो हुआ करता था वो अब रैकिस हो गया है, ठीक है। जैसे ये देखो आप, ये हो गया, ये क्या हो गया, ये रैकिस हो गया और इसमें छोटे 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 लीफलेट्स आ गए, ठीक है। ध्यान रखना इसमें कंफ्यूज मत होना। ये कौन सा एग्जाम्पल है, पिन्नेटली कंपाउंड, ठीक है। अच्छा, दूसरा टाइप का क्या होता है, in palmately compound leaves the leaves are attached at a common point, that is at the tip of the petiole, as in silk या कॉटन। क्या मतलब हुआ इसका, ये भी देख लेते हैं। तो देखो ये स्टेम है, यहां से पीटीओल निकला, ठीक है। ये क्या कह रहा है कि टिप ऑफ पीटीओल, ये टिप ऑफ पीटीओल हो गया, ये कॉमन पॉइंट होगा सारी लीव्स का, यानी कि एक ऐसे निकलेगी, एक ऐसे निकलेगी, एक ऐसे निकलेगी, एक ऐसे, एक ऐसे, ठीक है। तो देखो यहाँ पे इनका कॉमन पॉइंट क्या हो गया, यहाँ पे एक ऐसे भी ले लो, ठीक है, टिप ऑफ पीटीओल हो रहा है, है ना। और यहाँ पे देखो क्या हो गया, यहाँ पे एक कॉमन रैकिस बन जा रहा है। देखो दोनों में डिफरेंस देखो, इंसिजन दोनों में ही हो रहा है। टेक्निकली ये लीफ कैसी होती, ऐसी होती है ना, लेकिन अब क्या हो गया, ये ऐसे छोटे-छोटे लीफलेट्स में बट गई है, ठीक है। इसी टाइप की कंपाउंड, तो हमने क्या देखा, एक हो गई सिंपल टाइप की, और कंपाउंड जो है वो भी दो तरीके की हो सकती हैं। पिन्नेटली कंपाउंड, पिन्नेटली मतलब जिसमें एक सेंट्रल रैकिस होगा, उससे चारों ओर इधर और उधर दोनों साइड लीफलेट्स निकल रही हैं, या फिर एक कॉमन पॉइंट होगा। कॉमन पॉइंट क्या होगा, टिप ऑफ पीटीओल, ठीक है, जहां से लीव्स निकल रही हैं, उसको हम क्या बोलेंगे, पाल्मेटली कंपाउंड, ठीक है। तो ध्यान रखना, इन बातों में कंफ्यूज मत होना, बहुत छोटी-छोटी सी चीजें हैं, एक बार ध्यान लगा के याद करोगे तो आगे याद रहेंगी विद एग्जाम्पल्स, ठीक। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो, एंड LUV10 जो मेरा रेफरल कोड है उसको यूज करके आप Unacademy से जुड़ सकते हैं। एंड आपको पर्सनली मुझसे जुड़ना है, मेरी क्लासेस का रेगुलर अपडेट पाना है, तो मैंने अपना टेलीग्राम लिंक नीचे ऐड कर दिया है, वहां पे आप मुझसे जुड़ सकते हैं। क्लास सुनने के लिए थैंक यू एंड, uh, मिलते हैं तब तक नेक्स्ट लेक्चर में। बाय।